Hello everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है Teaching Pariksha के आज के इस वीडियो में, जिसमें फ्रेंड्स हम लोग हमारी CTET जनवरी 2024 के लिए सम्पूर्ण EVS की एक जो श्रृंखला है हमारी उसको स्टार्ट कर रहे हैं। आप सभी लोगों को बता दूं फ्रेंड्स कि जो अब तक पूछे गए प्रश्न हैं, चाहे आप लोगों की NCERT जो थर्ड से फिफ्थ वाली हो, चाहे आप लोगों का जो, जो कल्चरल डाइवर्सिटी वाली हमारी जो बुक है NCERT जो एक्स्ट्रा बुक आप लोगों की निकालती है जिसमें से क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो बुक हो, उन सभी के आधार पर ही आप लोगों को मैं detailed solution भी देने वाला हूं, जिससे कि एक एक क्वेश्चन के ऊपर में आप लोग कई सारे दूसरे और भी क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाओगे। तो देखिए फ्रेंड्स, पहले ही क्वेश्चन की तरफ में मैं जब आपको लेकर चलूंगा तो आप लोग देखोगे कि कितने बढ़िया तरीके से एक क्वेश्चन की मदद से कई सारे क्वेश्चंस को आप लोग जो है समझ पा रहे हो। आप लोगों को बता दूं फ्रेंड्स कि आपको यहां पर मैं EVS में कैसे आप 30 आउट ऑफ 30 ला सकते हो उसकी हम लोग यहां पर मैं तैयारी करेंगे। 30 में से 30 नंबर कैसे लाना है। अभी थोड़े ही समय में आप लोगों का जो मैथ्स जो है, ठीक है, वो और उसकी पेडागॉजी, EVS और उसकी पेडागॉजी, इस तरीके से फ्रेंड्स पूरा मैथ्स और EVS मिलाकर 60 नंबर का जो पूरा आपका पैकेज बनता है वो आप लोगों को जो है फ्रेंड्स यहां पर मैं प्रस्तुत किया जाएगा आपके सामने, ताकि आप 60 नंबर की यहां पर मैं जो है तैयारी कर सके। सीडीपी के आप लोग ऑलरेडी कर रहे हो, लैंग्वेजेस आप पढ़ रहे हो, तो इस तरीके से आप लोगों ने यहां पर मैं टारगेट रखना है कि कैसे आप 120 प्लस ला सकते हो आप लोगों के एग्जाम में, ठीक है। देखिए friends, the only source of knowledge is experience. जितना ज्यादा आप लोग जो है यहां पर मैं कोशिश करोगे, जितना ज्यादा आप लोग जो है प्रयास करोगे, उससे आप लोगों को एक्सपीरियंस आएगा। और जब वो एक्सपीरियंस आएगा ना तो वो आप लोगों का ट्रू नॉलेज होता है। वही चीज आप लोगों को जो है एक्चुअल में आपके दिमाग में जो है सबकॉन्शियसली फीड हो जाती है। तो आप लोगों ने प्रैक्टिस करनी है, जितना ज्यादा हो सके जो है फ्रेंड्स आप लोगों ने जो है यहाँ पर मैं कोशिश करनी है, क्योंकि कोशिश करोगे वही चीज आपका एक्सपीरियंस बनेगी और एक्सपीरियंस बनने के बाद में ही वो नॉलेज बनती है आप लोगों की। Now friends, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप लोग Teaching Pariksha के साथ में जुड़ना चाहते हो, Teaching Pariksha के कोर्सेज के साथ में, तो आप लोग जो है फ्रेंड्स ctet के जो कोर्सेस है आपके, ठीक है, जैसे पेपर वन के लिए है, पेपर टू एसएसटी के लिए है और paper one plus paper two combo भी है आप लोगों का, तो उसमें भी आप लोग जुड़ सकते हो। बीएस टेट की तैयारी कर रहे हो, बीपीएससी की तैयारी कर रहे हो, डी ट्रिपल एस बी की तैयारी कर रहे हो, या फिर आप लोग जो है टीआरई की तैयारी कर रहे हो आप लोग, या यूपी टेट सुपर टेट की तैयारी कर रहे हो, तो आप लोग Teaching Pariksha के साथ में जुड़ सकते हो। एक्समस एक आप लोगों का जो है फ्रेंड्स एक ऑफर चल रहा है आप लोगों का क्रिसमस के ऊपर में, तो एक्समस 2023 ये कूपन कोड का इस्तेमाल करके आप लोग 40% का ऑफ ले सकते हो। पहला ही क्वेश्चन आप लोगों के स्क्रीन के ऊपर में ये रहा फ्रेंड्स, आपको बताना है कि इसका आंसर क्या होगा। देखिए बहुत ही बढ़िया वाला क्वेश्चन है जी दीपिका यादव जी, उसके लिए ना एक बार आप जैसे जो नीचे में नंबर चल रहा है ना उस पर कॉल कर लोगे ना तो टीम आपको बिल्कुल हेल्प कर देंगी उसके ऊपर में। उसके देखिए यहां पर मैं आपका CTET 24/1/2023 को ये क्वेश्चन आया, ठीक है।
आपको बताना है कि संकटापन्न हिरणों के किस प्रकार के लिए केवल लोकटक झील एक स्थान है, मतलब केवल लोकटक झील में ही वहां पर पाई जाती है ये कौन सी वाली चीज है। और ये आपको बता दूं फ्रेंड्स कि जो आप लोगों का डाइवर्सिटी नाम की जो बुक है ना आपकी NCERT की, जो एक्स्ट्रा बुक है जो आप लोगों को दी गई है भारत के अलग अलग राज्यों के बारे में जिसमें बताया गया है, उसमें ये क्वेश्चन आपका है। तो फ्रेंड्स चीतल, बारासिंगा, सांभार या संगाई, तो संगाई डियर या संगाई जो हिरन है आप लोगों की, वो केवल और केवल आप लोगों को लोकटक झील में मिलेंगी। लोकटक झील के लोकटक लेक जो है उसके ऊपर में आप लोगों का जो आ, आप लोगों को काइमुल काइबुल लामजौ नेशनल पार्क जो आप लोगों को है ना, उसके अंदर में आप लोगों को केवल और केवल वो जो है सांगाई डियर आप लोगों को मिलती है। अब ये लोकटक झील कौन से राज्य में है, एक्स्ट्रा पॉइंट, ठीक है, ये एक नंबर आप लोगों को यहां मिलेगा कि लोकटक झील में कौन सी वाली हिरन पाई जाती है, सांगाई डियर या सांगाई झील पाई जाती, सांगाई जो है आप लोगों की हिरन पाई जाती है, डियर पाई जाती है। एक क्वेश्चन हो गया। दूसरा क्वेश्चन, लोकटक झील कौन से स्टेट में है, लोकटक झील का स्टेट बताओ, चलो जल्दी जल्दी से बताएंगे आप लोग, लोकटक झील का स्टेट कौन सा है। बढ़िया, आप लोगों ने फ्रेंड्स यहां पर मैं आंसर करना स्टार्ट कर दिया है, ऐसे ही आप लोग जो है सभी लोग जल्दी जल्दी से आंसर करते रहेंगे यहां पर मैं। तो लोकटक झील जो है आप लोगों की मणिपुर के अंदर में, ये याद रखना है आप लोगों ने, मणिपुर झील के मणिपुर के अंदर में जो लोकटक झील है आप लोगों की, ये नॉर्थ ईस्ट इंडिया की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। तो एक क्वेश्चन और याद करो आप लोग जल्दी से, ये ये क्वेश्चन डायरेक्ट पूछेगा आप लोगों से, NCERT में दिया हुआ है ये पॉइंट। नॉर्थ ईस्ट इंडिया की उत्तर जो है पूर्वोत्तर भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है, तो लोकटक झील है, ये आप लोगों को लिखना है। इसके अलावा जो है फ्रेंड्स, ये जो लोकटक झील है इसके ऊपर में फुमडी है, देखो ये इस तरीके से सर्कुलर आकार की जो है, ये ऐसे इस तरीके से बहुत सारी फुमडी जो है आप लोगों की तैरती रहती है, ठीक है। ये बहुत सारा जो है ना मिट्टी का ढेर ऐसा लगा हुआ है, मिट्टी के ढेर है जो पानी के ऊपर में तैरते रहते हैं। कई सारे जो ये फुमडीज है एक जगह पे आकर इकट्ठा हो गई है कई सारी, और उसी के ऊपर में आपका काइबुल लामजौ नेशनल पार्क आपका बना हुआ है, एकमात्र तैरता हुआ, ठीक है, दुनिया का एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क या राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है, तैरता हुआ नेशनल पार्क। तो आप लोगों का एक बार एकमात्र फ्लोटिंग नेशनल पार्क कौन सा है, फ्लोटिंग तैरता हुआ, एक नंबर यहां भी मिलेगा आप लोगों को। और मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि लास्ट में आप लोगों के लिए, ठीक है, जब जो हम लोगों ने रिवीजन रखी है, ठीक है, उसके अंदर में हम लोग जो क्या करेंगे, ये जो भी मैं आपको एक्स्ट्रा पॉइंट बता रहा हूं उसके ऊपर में ताबड़तोड़ हम लोग रिवीजन करने वाले हैं, तो सभी लोगों ने याद रखना है इन सारी चीजों को। और संगाई जो है यहाँ का स्टेट एनिमल भी है, और संगाई डियर जो है इसके ऊपर में पाया जाता है आप लोगों का। तो ये पॉइंट है जो याद रखना है आप सभी लोगों ने। तो आंसर क्या हो जाएगा यहां पर में, कौन सा वाला हिरन है आप लोग लिख दीजिए। अभी इस बार कमेंट में आंसर करना है आप लोगों ने। पिछले बार पचपन प्रतिशत लोगों ने आंसर किया था, अब यहां पर में आप लोगों ने क्या करना है, चौपन प्रतिशत लोगों ने आंसर किया था, अब यहां पर मैं लिख दूंगे आप सभी लोग। सांगाई डियर जो है वो आपका लोकटक झील के ऊपर में पाया जाता है। आपको बताना है कि कौन से वाले जो है तीन राज्य है जो बंगाल की खाड़ी से लगते हैं, तो बंगाल की खाड़ी से लगते हैं आप लोगों के, बताइए।
तो देखिए फ्रेंड्स ये भी एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। आप लोगों को एक चीज, ठीक है, मैप बहुत अच्छे से पता होना चाहिए, ठीक है। मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि नौ राज्य है टोटल जो अपनी बॉर्डर शेयर करते हैं। नौ राज्य कितने हैं टोटल, टोटल कितने हैं ये भी पता होना चाहिए आप लोगों को। टोटल नौ राज्य है जो अपनी बॉर्डर जो है समुद्र के साथ में करते हैं। एक है गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, ठीक है, यहां पर मैं आपका कर्नाटक, केरल, ये पांच हो गए। यहां पर मैं आता है तमिलनाडु, ठीक है, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल। तो इस तरीके से जो है फ्रेंड्स केवल नौ राज्य ऐसे हैं आपके जिनकी बॉर्डर पानी के साथ में लगती है, ठीक है, समुद्र के साथ में। यहां पर मैं आपका अरेबियन सी है और यहां पर मैं बंगाल की खाड़ी है, बे ऑफ बंगाल, ओके। तो आप लोगों से बोला गया है कि बंगाल की खाड़ी के साथ में किसकी लगती है, महाराष्ट्र की तो नहीं लगती इधर में बंगाल की खाड़ी के साथ में, ठीक है। और कौन सा दिया हुआ है, तो बंगाल की खाड़ी के साथ में नहीं लगती, ए आंसर नहीं हो सकता आप लोगों का। उसके बाद में जो है फ्रेंड्स अगर हम लोग बात करेंगे केरल, केरल की भी बॉर्डर नहीं लगती, आप खुद भी देख सकते हो यहाँ पर में केरल की बॉर्डर बंगाल की खाड़ी के साथ में नहीं लगती, अरब सागर के साथ में लगती है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर में भी केरल आ गया आप लोगों का, कर्नाटक भी आ गया आप लोगों का। तो आंसर सी के अलावा कुछ नहीं हो सकता आपका, ठीक है। तो बंगाल की खाड़ी के साथ में कौन से चार राज्यों की लगती है ये बताइए आप लोग। आंसर आप लोग लगा दोगे एग्जाम में, बट आपको चारों के चारों पता होना चाहिए बंगाल की खाड़ी के साथ में किस किस की लगती है। चलो जल्दी से चारों के चारों राज्यों के नाम लिखो, मेरे को अभी के अभी आपसे चारों के चारों राज्यों के नाम चाहिए आप लोगों के उत्तर से दक्षिण के तरफ लगाते हुए। और मैं आप लोगों के लिए धीरे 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 जो है इसको और ज्यादा जो है ना आपके दिमाग में किस तरीके से क्वेश्चन और बन सकते हैं, क्या क्वेश्चन बन सकता है, वो सारे के सारे लगा दूंगा। उत्तर से दक्षिण के तरफ में आप लोगों को लगाना है, यहां पर में उत्तर के तरफ से दक्षिण के तरफ में आते हुए आपको चारों राज्यों के नाम लिखने हैं, ठीक है जी। उत्तर से दक्षिण की तरफ में आते हुए चारों राज्यों के नाम लिखिए जो बंगाल की खाड़ी से टच होते हैं। और उत्तर से शालिनी जायसवाल ने सबसे पहले लिख दिया यहां पर में, वेरी गुड शालिनी जी, ठीक है, बहुत बढ़िया। बिंदास इंडियन जी ने भी लिख दिया यहां पर में। उत्तर से दक्षिण की तरफ में लगाना है प्रिया, नीचे से ऊपर नहीं, ऊपर से नीचे की तरफ में लगाना है। चलिए बहुत बढ़िया फ्रेंड्स, आप लोग यहां पर में लिखते जा रहे हो, यही चीज है, एक एक एक्टिविटी आप लोगों को आगे बढ़ाएंगे, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, ठीक है। चलो आप लोगों के लिए आगे बढ़ते हैं हम लोग यहां पर में। Which of the following was brought to our country by the traders coming from South America. आपको पता है फ्रेंड्स, हमारे भारत के अंदर में अलग अलग जो विदेशी आए हैं उन्होंने अलग अलग सामान हमारे लिए लाए हैं, ठीक है। तो यहां पर मैं आप देख सकते हो कि क्वेश्चन में बोला गया कि दक्षिण अमेरिका से हमारे लिए क्या लेकर आए थे और कौन लेकर आए थे, ये भी क्वेश्चन है। चलो एक और क्वेश्चन आप लोगों के लिए एक्स्ट्रा करके जो क्वेश्चन है वो भी आप लोगों का जो है फ्रेंड्स यहां पर मैं आपके लिए कि दक्षिण अमेरिका से क्या लेकर आए थे, और दक्षिण अमेरिका से बताइए जल्दी से, दक्षिण अमेरिका से क्या लेकर आए हमारे लिए।
तो दक्षिण अमेरिका, आप लोगों को एक पूरी की पूरी लिस्ट दिखाता हूं मैं। जैसे कि आप लोगों का आप देख सकते हो यहाँ पर मैं साउथ अमेरिका से क्या क्या आया, टोमेटो, ठीक है, टमाटर, पोटैटो और ग्रीन चिली जो हरी मिर्च है आपकी, ये कहां से आई है? साउथ अमेरिका से आई है। टमाटर, आलू और हरी मिर्च ये आई है साउथ अमेरिका से, ठीक है, साउथ अमेरिका से लाया गया है इसको। इसके अलावा जो है फ्रेंड्स कैबेज, मतलब आप लोगों की गोभी और मटर, तो गोभी और मटर की सब्जी किस किस ने खाया है कभी? गोभी मटर की सब्जी खाई है क्या? जिस जिसने खाई है हाथ ऊपर करो। और जब जब घर में गोभी मटर बने आप लोगों का तो समझ जाना कि वो यूरोपियन सब्जी खा रहे हो आप लोग, ठीक है, यूरोप से आई है दोनों के दोनों। इसके अलावा जो कॉफी बीन्स है, ठीक है, कॉफी और आपका भिंडी, लेडी फिंगर, ये कहां से आई है आपकी? अफ्रीका से आई है। बाकी जो है फ्रेंड्स मैंगो, ऑरेंज, बनाना, ठीक है, आप लोगों का मेथी, स्पिनच, मतलब कि आप लोगों का जो है पालक, बैगन, मूली, ये सब भारत की है, ठीक है। लेकिन फ्रेंड्स यहां पर मैं ये आप लोगों का कौन कहां से आए जी वाली जो आप लोगों की जो कविता है ना, उसका ये सार है। अब कविता तो आप लोगों ने जो है फ्रेंड्स एग्जाम में लिखनी नहीं है, आपने क्या करना है, आपको तो टेबल चाहिए ना, आपको क्या चाहिए, आपको टेबल चाहिए, आप लोगों को डेटा चाहिए। पता चले आपने याद कर लिया लेकिन वो आप लोगों को जो है एग्जाम में आप लगा नहीं पा रहे हो, तो आप लोग जो है उसमें कुछ भी नहीं कर पाओगे यहाँ पर मैं, है ना। तो यहाँ पर मैं जो है फ्रेंड्स एक चीज याद रखनी है आपने कि ये टेबल को आप लोगों ने जितना ज्यादा बार हो सके उतना ज्यादा बार जो है आप लोगों ने रिवाइज करते रहना है, बार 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 बार, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर मैं फ्रेंड्स आप लोगों के आ, अब आप लोग जो है फ्रेंड्स मेरे को एक चीज बता दोगे कि निम्नलिखित में से कौन सी चीज जो है हमारे लिए दक्षिण अफ्रीका से आई, दक्षिण अमेरिका से आई है। अब आप लोग क्या करोगे, आप लोगों के लिए एक हम क्या करते हैं, ठीक है, हम आपके लिए एक चीज करते हैं, चारों ऑप्शन बताओ कौन सी चीज कहां से आई है। चलो ए से स्टार्ट करो और डी तक जाना है आप लोगों ने। रेडी? चैलेंज एक्सेप्ट करते हो आप लोग? कितने लोग चैलेंज एक्सेप्ट करते हैं मुझे बता देंगे यहां पर मैं। चैलेंज एक्सेप्ट करो, चलो बताओ ए कहां से आया? गोभी कहां से आई थी? गोभी और मटर, ठीक है, गोभी और मटर हम लोगों ने देखा था फ्रेंड्स कि गोभी और मटर दोनों के दोनों यूरोप से आए हैं। गोभी मटर की सब्जी खाएंगे, ठीक है, और यूरोप को याद करेंगे। चलो तो यूरोप हो गया आप लोगों का गोभी और मटर, है ना, आप लोगों का ए यूरोप हो गया। बी कहां से आएगा आप लोगों का? साउथ अमेरिका से, जो कि हमारा आंसर भी है, ठीक है, साउथ अमेरिका, दक्षिण अमेरिका से आया है ये। और भिंडी कहां से आई है? भिंडी, भिंडी आई है हमारी अफ्रीका से, ठीक है, ये याद रखना है आप लोगों ने, अफ्रीका। तो लेडी फिंगर है ये, तो भिंडी भाभी कहां से आई है? अफ्रीका से आई है, अफ्रीकन है भिंडी भाभी। तो जब भी भिंडी खाओ आप लोग लेडी फिंगर, तो उसको बताना भिंडी तुझे पता है तू अफ्रीका से आई है, ठीक है। और कॉफी जब पियोगे तब भी उसको भी बताना, कॉफी तुझे पता है तेरे जो बीन्स है, तेरे जो बीज है वो भी अफ्रीका से लाए गए थे, तो उनको बताना, ठीक है भाई, उनको पता होना चाहिए ना। जब जब आप लोग जो है टमाटर खाओ तो टमाटर को भी बताना कि टमाटर तुझे पता है तो साउथ अमेरिका से आया है, ठीक है।
चलिए, तो ये चीज है फ्रेंड्स थोड़ी सी जो आप लोग याद रखोगे। एक्टिविटीज करते रहिए, आप लोगों को बहुत ही आसानी से सारी चीजें याद हो जाएगी। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग फ्रेंड्स। यहाँ पर मैं एक बहुत ही बढ़िया वाला क्वेश्चन है, देखो ध्यान से समझना आप लोग, ये क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है, NCERT में दिया हुआ है, आप लोगों से वापस से पूछे जाने की संभावना है, ठीक है। देखिए अगर मैं बात करूं आप लोगों से मिजोरम के अंदर में कहा होता है ये प्रथा, देखो ध्यान रखना, एक क्वेश्चन बन गया आप लोगों का। मिजोरम में ग्राम सभा या जो पंचायत है वो लॉटरी के द्वारा खेती के लिए भूमि का आवंटन करती है। तो एक क्वेश्चन आपका बन गया कि कौन से वाले राज्य में, फिल इन द ब्लैंक में ग्राम सभा पंचायत जो होती है वहां की लॉटरी के द्वारा खेती के लिए भूमि का आवंटन करती है। तो लॉटरी निकालकर खेती का आवंटन कौन से राज्य में किया जाता है? मिजोरम में किया जाता है, ठीक है। इसमें जो है फ्रेंड्स, इस भूमि आवंटन में एक विशेष मात्रा के एक यूनिट का इस्तेमाल किया जाता है कि कितनी जमीन देनी है। तो आपको जो है फ्रेंड्स एक विशेष मात्रक होता है टिन, जिसको कहते हैं कि इतना टिन भूमि जो है वो आपको दी गई। जैसे मान लीजिए यहां पर मैं है, ठीक है, श्रीकांत है, ठीक है, समी है, प्रिया है, सुप्रिया है यहां पर मैं, ठीक है, इसके बाद में बिंदास इंडियन है। यहाँ पर मैं क्या किया आप लोगों को, मान लो अलग अलग जो है आप लोगों को एक अलग अलग टीन, किसी को तीन टीन, किसी को चार टीन भूमि जो है दी गई। तो ये टीन का मतलब क्या होता है, कितना, एक टीन मतलब कितना? तो टिन का मतलब जो है फ्रेंड्स होता है आप लोगों का वह भूमि, ठीक है, जिसके ऊपर में एक टीन बीज बोया जा सकता है, टीन बीज, एक टीन बीज। तो टिन जो है ना फ्रेंड्स बेसिकली आप लोगों का, ठीक है, कि एक मात्रक होता है कि इतना मतलब एक टीन बीज, और उस बीज को, उतने बीज को आप लोगों का बोने के लिए जिस जमीन का जितनी जमीन लगती है उसको एक टिन जमीन बोला जाता है। एक टिन जमीन, एक टिन, टिन जो है बेसिकली एक उनका बीज को मापने का यूनिट है, बीज को मापने का यूनिट है, वन टिन ऑफ जो है आप लोगों का सीड्स, उसके लिए जितनी जमीन लगेंगी उसको एक टिन जमीन बोला जाता है। मान लो कि किसी को दो टिन जमीन दी गई है, उसका यह मतलब है कि दो टिन जो बीज है उसको बोने के लिए जितनी जमीन लगने वाली है उतनी जमीन उसको दी गई है। किसी को चार टिन जो है दी गई है यहां पर मैं आपकी, ठीक है, तो चार टीन जो आप लोगों को जो है जमीन दी गई है, मतलब कि चार टीन बीज को बोने के लिए जो जमीन लगेंगी उतनी जमीन दी गई है। तो एक टीन का मतलब होगा एक ऐसी लैंड या एक इतनी लैंड आप लोगों की या इतनी जमीन जिसमें एक टीन जो है सीड को बोया जा सके। तो ये याद रखना है आप सभी लोगों ने। तो दो पॉइंट हमने सीखा कि कौन सा कौन सा राज्य है जहां पर में जो है आप लोगों का लैंड जो है फ्रेंड्स आप लोगों का लॉटरी के माध्यम से दिया जाता है। मैं रिक्वेस्ट करूंगा टीम से कि प्लीज ये क्वेश्चन जो है आप लोगों का एक बन सकता है कि कौन सा राज्य है जहां पर मैं, ठीक है, आपका लॉटरी के माध्यम से जो है जमीन का वितरण किया जाता है, वो आप लोगों के लिए एक डाल दिया जाए ताकि आप लोग इसको याद रख सके यहाँ पर मैं, ठीक है। रति गौतम जी, आवाज जो है देखिए आप आपकी तरफ से जो है थोड़ा सा वॉइस बढ़ा लीजिए क्योंकि बाकी लोगों की तरफ में आवाज जा रही है, ठीक है।
चलो रूही परवीन जी, चलो अच्छी बात है आप पढ़ रहे हो यहाँ पर मैं। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर में फ्रेंड्स। मिजोरम जो है आप लोगों का वहां पर में क्या किया जाता है आप लोगों का, ठीक है, लॉटरी के माध्यम से बांटा जाता है, ये याद रखना है आप लोगों ने। नेक्स्ट फ्रेंड्स आप लोगों का देखिए एक बहुत ही बढ़िया वाला क्वेश्चन है, आप लोगों का ये क्वेश्चन पूछा गया है CTET paper 1 20 दिसंबर 2021 को, ठीक है, 20 दिसंबर 2021 को जो पेपर हुआ था उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया आप लोगों का कि जो पट्टचित्र है ये कौन से राज्य की पेंटिंग है। पट्टचित्र आप लोगों से मैंने कहा है, आप लोगों को NCERT के साथ साथ में आपको जो डाइवर्सिटी वाली बुक है ना उसका भी पूरा का पूरा आप लोगों को करवाऊंगा, ठीक है। तो जल्दी जल्दी से बताइए आप सभी लोग, और लाइक एंड शेयर करते रहना है। और जिन लोगों ने भी Teaching Pariksha चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे फ्रेंड्स, ताकि आप लोगों को ऐसे ही जितने भी वीडियोज है वो आप लोगों को मिलते रहे, ठीक है। चलिए जल्दी जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो देखिए पट्टचित्र जो है फ्रेंड्स ये आप लोगों की उड़ीसा राज्य के अंदर में जो है बनाई जाती है, पट्ट, ठीक है। पट्ट से आंसर करो आप सभी लोग भी, ठीक है। पट्टचित्र जो है कहां पर में होती है, उड़ीसा के अंदर में। और ये आप देख सकते हो फ्रेंड्स NCERT का रेफरेंस आप लोगों के लिए, NCERT जो आप लोगों की डाइवर्सिटी वाली बुक है उसके अंदर में चित्रकला, पट्टचित्र कहां पर में होती है, उड़ीसा की ताड़पत्री के ऊपर में की जाने वाली चित्रकला को पट्टचित्र कहा जाता है। तो पाम लीफ के ऊपर में ताड़पत्री जो होती है, ताड़पत्री, ताड़पत्री पे खाना खाया गया कभी आप लोगों ने? पाम लीव्स के ऊपर में ताड़पत्री पर कोई है जिसने खाना भी खाया? ताड़पत्री के ऊपर में खाना भी खाया जाता है। जैसे अगर आप लोग मान लीजिए यहाँ पर में उड़ीसा, ठीक है, आंध्र प्रदेश, ठीक है, आपका छत्तीसगढ़, झारखंड, महाराष्ट्र, इधर साइड में जाओगे ना तो ताड़पत्री के ऊपर में खाना भी खाते हैं। उसके ऊपर में अगर आप लोग जाओगे तो कई सारे जगह पे, कई सारे गांव वगैरह के अंदर ताड़पत्री पे खाना भी खाया जाता है, ठीक है। जैसे तारा चौरसिया जी बोल रहे कि जी खाया है करके, ठीक है। तो फ्रेंड्स उड़ीसा के अंदर में उसके ऊपर में चित्रकारी भी की जाती है। और हमारे यहाँ पुराने जमाने में, ठीक है, आज से करीब 2000 साल पहले ताड़पत्री के ऊपर में लिखा भी जाता था। ताड़पत्री के ऊपर में जो है पुराने वाले आप लोगों को पांडुलिपियां या जो मैन्यूस्क्रिप्ट है, पुराने जमाने के लोगों के पास कागज तो था नहीं, तो ताड़पत्री पर लिखते भी थे वो लोग। तो उड़ीसा में ये जो है फ्रेंड चित्रकारी की जाती है, ये याद रखेंगे आप सभी लोग, पाम लीफ। तो ये आप लोगों को थोड़ा सा याद रखना है। Now friends एक बहुत ही बढ़िया वाला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन जो है फ्रेंड्स आपका एक हाई लेवल क्वेश्चन बन गया, ठीक है। लेकिन फ्रेंड्स जिसने भी इसका आंसर कर दिया भाई मजा आ जाएगा आप लोगों को। और मैं आपको चारों के चारों चीजें बताता हूं यहां पर, मैं चारों के चारों चीजें सिखाऊंगा आपको, आज आप सीख कर जाओगे ये सारी चीजें, ओके। तो पूरा ध्यान से देखो, इन क्वेश्चन से भागना नहीं है, क्योंकि ये क्वेश्चन ही है जो आपको बाकी लोगों से आगे बढ़ा देंगे, ठीक है। जो पौधे खारे जल वाले क्षेत्र में उगते उन्हें क्या कहा जाता है, ठीक है। जल्दी जल्दी से बताइए आप लोग, जो खारे खारे जल वाले क्षेत्र में भी उग सकते हैं उनको क्या कहते हैं आप लोग?
हिंदी वाले बच्चों के लिए तो बहुत ही ईजी है वो, क्योंकि उसके अंदर में एक शब्द आ गया जिससे आप लोग जो है थोड़ा सा हिंट लगा सकते हैं, ठीक है। लेकिन मैं आपको चारों के चारों बता देता हूं। देखिए फ्रेंड्स, हेलोफाइट, हेलो, हेलोफाइट का मतलब होता है लवण मृदोद्भिद, ठीक है। तो लवण मृदोद्भिद या हेलोफाइट का मतलब होता है ऐसे पेड़ आप लोगों के जो के खारे पानी के अंदर में भी उग सकते हैं, जैसे मैंग्रोव के जो फॉरेस्ट होते हैं आप लोगों के, मैंग्रोव जंगल, मैंग्रोव प्रकार के जंगल होते हैं आपके, खारे पानी के अंदर में भी उग सकते हैं वो, ठीक है। तो हेलोफाइट मतलब होता है ऐसे पौधे जो खारे जल के अंदर में भी उग सकते हैं, मैंग्रोव टाइप के। ओके, मेजोफाइट, ठीक है, मेजोफाइट का मतलब क्या होता है? मेजोफाइट का मतलब होता है ऐसा, ऐसे आप लोगों के जो मध्यम पानी, मध्यम मतलब बहुत ज्यादा पानी भी नहीं होना, ना बहुत ज्यादा पानी चाहिए ना बहुत ज्यादा कम पानी चाहिए, ठीक है, मेजो, ठीक है। तो मध्यम वर्षा वाले क्षेत्र के अंदर में जो उगते हैं उनको कहा जाता है मेजोफाइट, ठीक है। देखो यहां पर मैं ये नमकीन पानी में, ठीक है, समंदर में नहा के और भी नमकीन हो गई हो वो वाला टाइप का, तो ये खारे हेलो मतलब देखो मान लीजिए कि एक मैडम आई, ठीक है, एक सुंदर सी कन्या आप लोगों के सामने, ठीक है, समंदर में नहा के, और आप लोगों ने वो गाना सुना हुआ था, तो आपने उसको जाके क्या बोला, हेलो हाय, ठीक है, और वो आपको इग्नोर करके चली गई, ठीक है। तो समझ जाना आप लोग कि हेलो आपने बोला उसको, तो नम, नमक वाले पानी के अंदर में, नमकीन पानी के अंदर में जो है आप लोगों का ये उग सकती है, उग सकता है, ठीक है। मेजोफाइट मतलब आप लोगों का जो है फ्रेंड्स मध्यम वाले वर्षा के अंदर में जहां पर बहुत ज्यादा पानी नहीं है ना बहुत कम पानी है, मध्यम है। जेरोफाइट का मतलब क्या होता है आप लोगों का, ये भी याद रखेंगे आप सभी लोग, मैं आप लोगों को पूरा का पूरा दिखाता भी हूं यहाँ पर। मैं जेरोफाइट का मतलब होता है जहां बहुत कम, ठीक है, जेरो मतलब जेरो को जीरो से याद रख लो भाई, बहुत कम पानी हो रहा है, ठीक है, वहां पर मैं उग, उग पाते हैं, जैसे कैक्टस टाइप के जो पौधे होते हैं आप लोगों के, ठीक है, बहुत कम पानी है, जेरो, जेरो को जीरो से याद रख लो। चलो सभी लोग यहां पर मैं देखो, मैं एक एक करके आपसे सारे के सारे पूछूंगा, एक एक करके सारे के सारे पूछूंगा आप लोगों से, याद करवा रहा हूं मतलब पूछूंगा भी आप लोगों से सारे के सारे पॉइंट्स, ठीक है। तो जेरो मतलब जीरो, ठीक है, जीरो, तो जेरोफाइट्स या जीरो से आप लोग याद रखोगे, बहुत कम पानी जो है वहां पर में है अवेलेबल। कैक्टस, पाइनएप्पल, ये सब जो है आप लोगों के कम पानी वाले क्षेत्र में उगते हैं, ठीक है। हेलियोफाइट जो है आप लोगों का आतपोदित, मतलब ऐसे जो कि आपके तेज धूप वाले क्षेत्र में उगते हैं, ठीक है, जहां बहुत ज्यादा रोशनी होती है, बहुत ज्यादा धूप होती है, वही उगते हैं, हेलियो, ठीक है, हेलियोफाइट, ठीक है, हेलियोफाइट, ये याद रखना है आप लोगों ने, हेलियो, ओके। चलिए, तो यहां पर मैं हेलो और हेलियो में कंफ्यूज नहीं होना है आप लोगों ने, ठीक है। हेलो मतलब आप लोगों का जो है आप लोगों का खारा पानी में, और हेलियो, हे भगवान कितनी गर्मी है, ठीक है, हम तो थक गए, ठीक है, हेलियो, तो हे भगवान से हेलियो याद रख लेना आप लोगों ने।
तो आतपोद्भिद तेज धूप वाले क्षेत्र में उगने वाले पौधे, ठीक है। जीरो मतलब जीरो से याद रख लेना, बहुत कम पानी में उगने वाले पौधे, ठीक है। मेजो मतलब मध्यम जो वर्षा वाले क्षेत्र है, जैसे मेज आप लोगों का जवार वगैरह जो है आपका मक्का है, ठीक है, और घास वगैरह टाइप के जो होते हैं आप लोगों के वो, और हेलो मतलब नमकीन पानी में उगने वाले। तो चलो आप लोगों को सारे के सारे बता दिया मैंने यहाँ पर मैं, खारे पानी मतलब हेलोफाइट्स आपका। आगे में बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर में, और भी क्वेश्चन है हमारे, उनको देखते हैं हम लोग यहाँ पर में। आपको बताना है कि NCERT की EVS की अध्याय नंबर 23 पोचमपल्ली पर आधारित, किस पर आधारित है? देखिए यहाँ पर मैं ए बी सी और डी, यहाँ पर मैं इस तरीके से यहाँ पर मैं लगा हुआ होना चाहिए था आप लोगों का, मैंने लिख दिया ए बी सी डी आप लोगों के लिए, ठीक है। तो NCERT की EVS का अध्याय 23 पोचमपल्ली जो है वो किस चीज पर आधारित है? वास्तविक स्थान पर आधारित है, वास्तविक घटना पर आधारित है, लोग और उनके अनुभव पर आधारित है, या वास्तविक चित्र पर आधारित है? ये देखिए, ये भी एक बढ़िया क्वेश्चन है आप लोगों का। तो पोचमपल्ली किस पर आधारित है, पोचमपल्ली क्या है, ठीक है। अध्याय नंबर EVS का आपका अध्याय नंबर 23 है, ठीक है, NCERT का, वो किस चीज पर आधारित है ये बताएंगे आप सभी लोग। तो आप लोगों का तो आप लोगों का तेईसवें नंबर का जो चौथे चौथी कक्षा के अंदर में जो आपका चैप्टर है, ठीक है, Pochampally is a town of Telangana, तो आप लोगों का किसके ऊपर में बेस्ड है ये आप लोगों का? ऑब्वियस ही बात है फ्रेंड्स, आप लोगों को याद रखना है कि ये रियल प्लेस पर आधारित है, ठीक है, रियल प्लेस के ऊपर में जो आप लोगों का पोचमपल्ली NCERT EVS की जो चतुर्थ श्रेणी का जो आप लोगों का मतलब चतुर्थ कक्षा का जो अध्याय नंबर तेईस है, ये वास्तविक स्थानों पर आधारित, वास्तविक स्थान पर आधारित है, क्योंकि पोचमपल्ली नाम की एक जगह है तेलंगाना के अंदर में, है ना। तो किस पे आधारित होगा? आप लोगों ने कितने प्रतिशत लोगों ने सही आंसर दिया है इसका? देखिए यहाँ पर मैं रियल प्लेस आप लोगों का दिया है केवल और केवल तैंतीस प्रतिशत, थर्टी थ्री परसेंट लोगों ने, ओनली थर्टी थ्री परसेंट लोगों ने सही आंसर दिया है। रियल प्लेस पर आधारित है वो, वास्तविक स्थान के ऊपर में, तो याद रखेंगे आप सभी लोग वास्तविक स्थान, ठीक है। और कौन कौन से आप लोगों के लेक्चर लेसन्स है, देखो यहां पर मैं जो रियल प्लेसेस पर आधारित है, जो क्लास चार का पहला सेशन है आपका गोइंग टू स्कूल, ये रियल प्लेस पर आधारित है आप लोगों का, ठीक है। ओमाना's जर्नी, ठीक है, ओमाना की यात्रा, ठीक है, ये आप लोगों का जो है फ्रेंड्स रियल या जो है रियल जो प्लेस है, वास्तविक स्थान उस पर आधारित है। फूलों की घाटी, वैली ऑफ फ्लावर्स, कहां पर में ये वैली ऑफ फ्लावर्स आप लोगों का, फूलों की घाटी उत्तराखंड के अंदर में, ठीक है। वॉल टेल स्टोरीज, ठीक है, दीवारें कहानियां सुनाती है। एक आश्रय इतना ऊंचा, अ शेल्टर सो हाई, ये भी आपकी जो है रियल प्लेसेस पर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपका, ठीक है। ये इस तरीके के क्वेश्चन, ये एक्चुअल क्वेश्चन है आपका जो एग्जाम में पूछा गया था, पोचमपल्ली किस पर आधारित है, वास्तविक स्थान पर। तो आपको लिस्ट दे दिया पूरी की पूरी, पूरी की पूरी लिस्ट दे दिया, इसका स्क्रीनशॉट ले लो आप सभी लोग, या फिर Teaching Pariksha का जो ऐप है उसके ऊपर में इसकी पीपीटी भी मिल जाएंगी, पीडीएफ मिल जाएंगी, वहां से भी आप लोग इसको कर सकते हो। जितने भी लोग हैं Teaching Pariksha के ऐप के ऊपर में, ऐप को डाउनलोड जरूर कर लेना आप सभी लोग।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में हम लोग आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स हमारे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं, which of the following is not a neighbouring state of Karnataka. चलो अब बताओ जल्दी से, कौन सा वाला कर्नाटका का नेबरिंग स्टेट नहीं है। पहला क्वेश्चन तो ये आंसर करो, फिर उसके बाद में मैं थोड़ा एक हाई लेवल क्वेश्चन आपसे और पूछता हूं, ठीक है। चलिए लाइक भी करते रहेंगे। यहाँ पर मैं प्रियंका कनौजिया बोल रहे हैं कि सब लोग लाइक भी करते रहिए करके, तो प्रियंका जी की बात सुन लो सभी लोग। अभी देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपसे बोला है कि कौन सा वाला कर्नाटक का पड़ोसी राज्य नहीं है, महाराष्ट्र, गोवा, तेलंगाना, मध्य प्रदेश। तो थोड़ा सा आप लोग जो है ना मैप को हल्का हल्का सा जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करोगे आप लोग जो है फ्रेंड्स, उतना आप लोगों को और बेहतर तरीके से समझ में आता जाएगा। यहाँ पर मैं देखिए आप लोग, ये है आप लोगों का, ठीक है, कर्नाटक। यहाँ पर मैं आप देख रहे हो ये है कर्नाटक आप लोगों का, कर्नाटका। अब आप लोग कर्नाटक के परिप्रेक्ष्य में देखने की कोशिश कीजिए। यहाँ पर मैं कर्नाटक के इसमें, यहाँ पर मैं महाराष्ट्र है, ठीक है, ये तेलंगाना है, आंध्र प्रदेश है, तमिलनाडु और केरल है, और यहाँ पर मैं गोवा भी है आप लोगों का। कर्नाटक और मध्य प्रदेश का कोई भी यहाँ पर में कॉमन बॉर्डर नहीं है कर्नाटक और मध्य प्रदेश का, तो आपका मध्य प्रदेश आंसर हो जाएगा यहाँ पर में कि कर्नाटक का मध्य प्रदेश के साथ में कोई भी पड़ोसी राज्य नहीं है। अब मैं आप लोगों को जो है फ्रेंड्स इतने सालों से, जब से आपका पहला ctet हुआ है तब से जब मैं जब से मैं देख रहा हूँ इसको पूरा ctet, और इतने लाखों बच्चों को पढ़ाने के बाद में एक चीज मैं आपको एक्सपीरियंस के साथ में बोल सकता हूँ, एक एक्टिविटी आप लोगों ने अब करनी है। मुझे आप सभी लोग ये बताएंगे कि कर्नाटक के कौन कौन से पड़ोसी राज्य है, चलो, और कितने हैं, उनके नाम लिखो, डैश लगाओ और राज्यों की संख्या लिखो। चलो देखता हूं मैं कितने लोग यहां पर मैं कर सकते हैं। आप सभी लोगों को मैं चैलेंज करता हूं कि मुझे बताओ कि कितने राज्य हैं और कौन कौन से राज्य हैं। कर्नाटक के पड़ोसी राज्यों का नाम लिखेंगे सभी लोग एकदम स्पीड में। आपको चैलेंज दे रहा हूं मैं कि बताओ मेरे को कर्नाटक के पड़ोसी राज्य कितने हैं और उनके नाम भी लिखना है आपने। पहले नाम लिखो और नंबर भी बताओ कितने राज्य है पड़ोसी राज्य। ये आपकी एक्टिविटी है फ्रेंड्स, यही चीज आपको आगे लेकर जाएंगी, ये याद रखना है आप लोगों ने। जो करवा रहा हूं आपको, सिर्फ क्वेश्चन करके आगे बढ़ जाने से नहीं होगा, जो मैं रोज डेली कराऊंगा। आप चाहते हो डेली इस तरीके से आप लोगों को सारी चीजें याद करा दूं, मैं आपको आपका कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग आगे बढ़ा दूं, तो मेरे को जल्दी से कमेंट करके बता देंगे। और रोज आप लोगों ने एक बजे आ जाना है, मैं आपको पूरा का पूरा प्रो बना दूंगा इसके अंदर में, पेडागोजी के साथ में, तीस में से तीस नंबर लाने के लिए। और कल ही जो है आप लोगों की मैथ्स के लिए भी बात हुई है, मैथ्स के अंदर में मैथ्स और ईवीएस का मैं चाहता हूं कि बच्चों का, मैं अब देखना चाहता हूं कि साठ में से आप कितना ला सकते हो मैथ्स और ईवीएस को मिलाकर, ठीक है, पेडागोजी सब कुछ करके यहाँ पर मैं साठ में से कितने नंबर आपके आ सकते हैं और एक सौ बीस प्लस कौन ला सकता है आप सभी लोगों में से। देखिए यहाँ पर मैं अगर मैं बात करूं आप लोगों से इस पर्टिकुलर इसकी, तो आप लोगों ने आंसर कर दिया महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरल, ठीक है, एक दो तीन चार पांच। लेकिन ये याद रखना कि गोवा भी है, ठीक है, ये याद रखेंगे आप सभी लोग। यहां पर मैं आपका गोवा भी है, गोवा, ठीक है, गोवा, तो छह हो जाते हैं, तो छह राज्य है आप लोगों के टोटल, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरल और गोवा, ठीक है। इस तरीके से आप लोगों के छह राज्यों के साथ में कर्नाटक अपनी बॉर्डर शेयर करता है, ठीक है।
जितने ज्यादा बार प्रैक्टिस करोगे उतना ज्यादा आप लोगों के लिए अच्छा है। Now friends, जो लोग कम से कम 25 वर्षों से जंगल में रह रहे हैं, कितने वर्षों से? कम से कम 25 साल से रह रहे हैं जंगल में, ठीक है, उनका वन भूमि और उस पर उगने वाली चीजों पर अधिकार है, उस जमीन के ऊपर में उनका अधिकार है, वो उस जंगल के जयकान शिखरे है और वो जंगल उनका है, ठीक है। तो यह अधिनियम किससे लिया गया, कौन से मतलब कौन से जो है आप लोगों के कानून से ये बनाया गया है, बताइए। आप लोगों में से है क्या कोई जो 25 सालों से जंगल में रह रहा है, जंगल पर कब्जा कर रहे, कब्जा मतलब 25 साल तक जाके रह लो जंगल पे, ठीक है, जंगल आपका मतलब जंगल की जमीन आपकी हो जाएंगी और उसके ऊपर में उगने वाली चीजें भी आपकी हो जाएंगी। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर मैं आप लोग देखिए कि जो लोग कम से कम 25 वर्षों से जंगल में रह रहे हैं उनका वो जंगल हो जाएगा आप लोगों का। तो ये आप लोगों का लिया गया है friends right to forest act 2007 के जरिए। Right to forest act, answer is option number A, right to forest act 2007। और ये एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, याद रखना है आप लोगों ने फ्रेंड्स कि कितने साल रहना है ये भी लिख दो आप लोग, कम से कम कितने साल तक रहना है आपने, कम से कम 25 साल तक रहना है, तभी आपका वो हो जाएगा यहाँ पर में, ठीक है। चलिए now friend next question की तरफ में हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर में राइट टू फॉरेस्ट एक्ट के अंदर में क्या बोला गया है आप लोगों का कि जो लोग 25 साल से रह रहे हैं कम से कम, ठीक है, वो जमीन उनकी है। और इसके अलावा जो है फ्रेंड्स की जो प्रोटेक्शन है, फॉरेस्ट को बचाने का काम किसको दिया गया है, ठीक है। अरे जंगल को बचाना भी तो है ना, ऐसा थोड़ी ना कि सब में बांट दिए जंगल को काट डालो सब लोग। जो भी ग्राम सभा रहेंगी उनकी, जो ग्राम सभा रहेंगी उसका काम है जंगल को बचाने का। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि जंगल को बचाने का काम वहां पर मैं उस क्षेत्र में जंगल को बचाने का, प्रोटेक्ट करने का काम किसको दिया गया है, ठीक है। Thank you Shrikant. तो यहाँ पर मैं आप देखिए कि ग्राम सभा जो है वो जंगल को बचाने का काम करेंगी, ये भी क्वेश्चन आ सकता है आप लोगों का, डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा आप लोगों से, ठीक है, या हो सकता है स्टेटमेंट वाला टाइप का क्वेश्चन बनाकर आप लोगों को दे दिया जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्मी कंपोस्टिंग खाद बनाने की एक विधि है जिसमें किसका उपयोग किया जाता है, ठीक है, टेप वॉर्म का, फीता कृमि, जोंक का, केचुए का, ठीक है, या अंकुश कृमि या हुक वॉर्म जो होता है आप लोगों का, उसका इस्तेमाल किया जाता है। तो वर्मी कंपोस्टिंग जो है फ्रेंड्स बेसिकली एक पद्धति है जिसके अंदर में हम लोग जो हमारे वेस्ट मटेरियल होते हैं, जो वेस्ट प्रोडक्ट होता है, उससे खाद बनाते हैं। हम क्या करते हैं, जो भी चीजें हमारे पास में मिट्टी पहले डाल देंगे उसके अंदर में, फिर कचरा वगैरह डाल देंगे, फिर मिट्टी डाल देंगे, ठीक है, फिर जो भी जानवर वगैरह मर गया उसको डाल दो आप लोग, पत्तियां बच गई उसको डाल दो, जो भी कचरा बच गया घर का उसको डाल दो, ठीक है, इस तरीके से डाल दो। और उसके अंदर में आप केचुए डाल दो, अर्थवॉर्म। केचुए क्या करेंगे, इसको जो है पूरा भुरभुरा करके पूरा जो है उसको खाद में कन्वर्ट कर देंगे आप लोगों की। तो इसके अंदर में जो है फ्रेंड्स वर्मी कंपोस्टिंग के अंदर में आप लोग क्या करते हो, अर्थवॉर्म जो है उसका इस्तेमाल करते हो, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, अर्थवॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है। तो वर्मी कंपोस्टिंग एक प्रक्रिया है, ठीक है, एक डब्बा होता है आप लोगों का, उस डब्बे के अंदर में जो भी आपका एग्रीकल्चर में बच गया वाला जो कचरा एग्रीकल्चर का, जो भी वीड वगैरह घास फूस बच गई है, एनिमल के जो मैन्यूअर है, जो भी जो है गोबर वगैरह होता है, वो सब भी डाल दो इसके अंदर में, ठीक है। तो जो भी वेस्ट है इसमें डाल दो।
थोड़े समय के अंदर में वो जो है खराब होगा, सड़ गल के जो है वो आपका खाद बन जाएगा वो आपका। तो वर्मी कंपोस्टिंग के अंदर में आप लोग क्या करते हैं, अर्थवॉर्म का इस्तेमाल करते हो, ठीक है। इनको लाल कृमि भी कहा जाता है। देखो यहाँ पर मैं आप लोगों का जो है अलग अलग चीज दी थी, लेकिन अर्थवॉर्म की जगह पे यहाँ पर मैं रेड वॉर्म दे दिया जाता तो, तो याद रखना आप लोगों ने वो सही हो जाता आप लोगों का, ठीक है, दो सही हो जाते फिर रेड वॉर्म। तो अर्थवॉर्म को क्या कहा जा सकता है, ठीक है, किसानों का दोस्त कहते हैं, बिल्कुल वेरी गुड पीहू जी, ठीक है, तो किसानों का दोस्त भी इसको कहा जाता है। Vermi composting, red worm, earthworm को रेड वॉर्म भी कहते हो आप लोग, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, ठीक है। एक और एक्स्ट्रा पॉइंट आप लोगों ने यहाँ पर मैं कर लिया है। Now friends, collection of rain water for future use is called, ठीक है, भविष्य में उपयोग के लिए वर्षा जल का संग्रहण क्या कहलाता है, जो वर्षा के जल को आप लोग बचा कर रखते हो। चलो थैंक यू वेरी मच सरकार जी, थैंक यू रूही। चलिए तो देखिए फ्रेंड्स, यहां पर मैं अगर हम लोग बात करें तो भविष्य में उपयोग के लिए वर्षा जल का संग्रहण क्या कहलाता है, rain water collection, rain water pumping, rain digging, rain water harvesting. तो फ्रेंड्स इसका बेसिकली जो करेक्ट टर्मिनोलॉजी है आप लोगों की, ठीक है, करेक्ट टर्मिनोलॉजी जो है आपकी ये है आपकी रेन वाटर हार्वेस्टिंग, जबकि ये जो है फ्रेंड्स आपको पता होनी चाहिए आप लोगों का। मैं देख पा रहा हूं कि केवल और केवल अब तक चौवालीस प्रतिशत लोगों ने ही सही आंसर दिया है इसका, ठीक है, चौवालीस प्रतिशत लोगों ने, तैंतालीस परसेंट लोग ऐसे हैं जिन्होंने रेन वाटर कलेक्शन लगाया है। रेन वाटर कलेक्शन नहीं कहते उसको, उसको क्या कहते हो आप लोग, रेन वाटर हार्वेस्टिंग कहते हो, ठीक है, रेन वाटर हार्वेस्टिंग। अब देखो ये हिंदी में जो है ना फ्रेंड्स, ये यहाँ पर में जो टर्मिनोलॉजीज यूज की गई है ये गलत है, ये एग्जाम का क्वेश्चन है आप लोगों का, एक्चुअल एग्जाम के अंदर में जो क्वेश्चन आया था मैं आपको बता दूं, लेकिन आंसर इसका रेन वाटर हार्वेस्टिंग है और एग्जामिनर ने भी इसका आंसर रेन वाटर हार्वेस्टिंग ही माना है, क्योंकि वो उसको कहा, कहा ही जाता है आप लोगों का, ठीक है, ए ही होगा नहीं होगा यहाँ पर में, रेन वाटर हार्वेस्टिंग कहा जाता है उसको, रेन वाटर कलेक्शन नहीं बोलते उसको, करेक्ट टर्मिनोलॉजी। आप देखिए रेन वाटर हार्वेस्टिंग के अंदर में हम क्या करते हैं, ठीक है, हम लोग जो है यहाँ पर में बहुत सारे जो जल है, ठीक है, उसको पृथ्वी के अंदर में डाल देते हैं और हम लोग जो है कोशिश करते हैं कि वर्षा का जल का संचयन होता रहे यहाँ पर में। तो आंसर जो है आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी है, आंसर की के अंदर में भी ऑप्शन नंबर डी ही दिया हुआ था इसका, ठीक है। चलिए तो रेन वाटर हार्वेस्टिंग, ये देखो ये होता है आप लोगों का कलेक्शन ऑफ रेन वाटर जो होता है उसको रेन वाटर हार्वेस्टिंग कहते हो आप लोग। ये देखिए यहाँ पर में इस तरीके से होता है, जो पानी होता है ना उसको इस तरीके से टैंक वगैरह के जरिए जो है फ्रेंड्स नीचे में डाल दिया जाता है आप लोगों का, यहाँ पर में जमीन के अंदर में फीड कर दिया जाता है। नाउ फ्रेंड्स यहाँ पर मैं एक क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पर मैं क्या बात है, Teaching Pariksha का जो है उसके ऊपर में पूरा का पूरा टीपीकरण हो चुका है। देखिए यहाँ पर में एक शूटिंग स्टार इज, टूटता तारा क्या होता है, ठीक है। तो आप लोग ये देखिए फ्रेंड्स पूरा का पूरा आप लोगों के लिए एक एक चीज का ध्यान रखा जा रहा है। तो टूटता हुआ तारा किसको कहते हैं, टूटता तारा क्या होता है? स्टार होता है, कोई तारा है जो टूट रहा है एक्चुअल में, कोई धूमकेतु है, ठीक है, उल्का पिंड है या एस्ट्रॉइड है? बताइए जल्दी से इसका आंसर क्या होगा। 79% लोगों ने, 78% लोगों ने यहाँ पर भी जो है फ्रेंड्स आंसर आप लोगों का मीटियोराइट लगाया है, तो बिल्कुल उल्का पिंड इसको कहा जाता है, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, उल्का पिंड कहते हैं इसको। जो ये टूटता हुआ तारा है ना, एक्चुअली फ्रेंड्स पत्थर के जो है टुकड़े हैं, वो चट्टान के पत्थरों के टुकड़े हैं जो अंतरिक्ष में इधर उधर घूम रहे हैं। कई बार क्या होता है कि वो पृथ्वी पर गिरने लगते हैं, और जब वो पृथ्वी पर गिर रहे होते हैं तो वो वातावरण में घर्षण के कारण जलने लगते हैं, ठीक है। ये देखिए आप लोग जो टूटता हुआ तारा आप लोगों को अभी दिखाई दिया, ठीक है, वो एक्चुअल में क्या है, वो एक्चुअल में एक उल्का पिंड है, मतलब एक पिंड है, बड़ा सा पत्थर का, पत्थर का टुकड़ा है जो पृथ्वी की तरफ में आ रहा था, लेकिन हमारे वातावरण में हवा है तो हवा में घर्षण हो रहा है, उसका घर्षण, फ्रिक्शन, फ्रिक्शन के कारण, घर्षण के कारण वो जलने लगा और जलकर वो जो है वहां पर में चमकने लगता है। वो बेचारा जल रहा होता है और आप वहां से उसको बोल रहे होते हैं कि ये भगवान, ठीक है, हमारी सुन लेना करके। वो बेचारा खुद परेशानी में है, उसको जलन हो रही है, यहाँ पर मैं जल रहा है वो, और तुम जो उससे मांगने लगते हो यहाँ पर में। तो आपका मध्य मंडल मेसोस्फीयर नाम की एक लेयर है एटमॉस्फेयर में, वहां पर में आकर जलने लगता है वो, ये याद रखेंगे। Answer is option number C. तो ये याद रखना है आप लोगों ने जो है फ्रेंड्स कि मीटियोर्स जो होते हैं उन्हीं को आप लोग शूटिंग स्टार कहते हैं, उल्का पिंडों को या उल्का जो होते हैं उन्हीं को आप शूटिंग स्टार के नाम से जानते हो, ये याद रखना है आपने, इंपॉर्टेंट पॉइंट है आप लोगों का, ठीक है। ये स्मॉल पीस होते हैं रॉक के या डस्ट के आपके, जो अंतरिक्ष से हमारे पृथ्वी की तरफ में आते हैं और एटमॉस्फेयर में आने पर जलने लगते हैं। अब वो जलते जब है तो वो ग्लो करते हैं, चमकते हैं, और आप उन्हीं को जो है टूटता हुआ तारा समझ लेते हो, ठीक है। और मीटियोर्स जो है इनको कहते हैं, ये याद रखना है आप लोगों ने। तो ये जो उल्का पिंड है ये कैसे निर्माण होते हैं आप लोगों के? उल्का पिंड जो है फ्रेंड्स याद रखना है आप लोगों ने, जो बड़े बड़े क्षुद्र ग्रह है अंतरिक्ष में, ठीक है, आपके मंगल ग्रह और बृहस्पति ग्रह की कक्षा के बीच में क्षुद्र ग्रह है जो कुछ घूम रहे हैं, बड़े बड़े चट्टान के टुकड़े, उनमें से कुछ टुकड़े टूट जाते हैं, वही मीटियोरॉइड्स बन जाते हैं बाद में आपके। अब फ्रेंड्स एक क्वेश्चन आपका जल्दी से एकदम फास्ट मुझे जो है आप लोगों का जो है, ठीक है, सुशांत मिश्रा जी आपका स्वागत है। यहाँ पर मैं आप लोग देखिए फ्रेंड जल्दी से बताइए आप लोग कि एकमात्र तैरता हुआ जो है वो आपका राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका डाइवर्सिटी वाली बुक के अंदर में दिया हुआ है। तो तैरता हुआ आप लोगों का, ठीक है, नेशनल पार्क कौन से राज्य में है, कौन सी झील पर है, ये भी आप लोगों को जो है friends buy one get two free वाला जो है आप लोगों ने ऑप्शन में लगा देना है। जल्दी से सभी लोग कमेंट में लिखते जाएंगे। काइबुल लमजाओ है, कौन से स्टेट में है, कौन से लेक पर है, आप लोग बताएंगे मुझे, ठीक है। तो लोकटक झील पर है मणिपुर के अंदर में, ये याद रखना है आप लोगों ने, okay. Keibul Lamjao national park. चलो जल्दी से यहाँ पर मैं इसका भी लगाओ, ये भी आप लोगों को पढ़ाया हुआ है मैंने, सभी लोग बताएंगे यहाँ पर मैं। साउथ अमेरिका से क्या आया है, यूरोप से क्या आया, अफ्रीका से क्या आया, ये देखिए जोड़ियां यहाँ पर मैं दी गई है। दक्षिण अमेरिका से क्या लाए थे हमने, तो दक्षिण अमेरिका से हम लोगों ने लाए थे आलू, टमाटर और हरी मिर्च। अरे वाह यार, तो ये तो सब्जी बन गई यार, आलू की सब्जी, ठीक है। नमक और क्या चाहिए आप लोगों को, और अरे किसको आता खाना बनाना अच्छे से? सब्जी बन गई दक्षिण अमेरिका से, तो आलू टमाटर और हरी मिर्च डाल दी अपन ने, नमक डाल दो बस उसके अंदर में, हो जाता काम खत्म अपना, बन गई भाई सब्जी, ठीक है। तो दक्षिण अमेरिका से आलू टमाटर हरी मिर्च आई थी, ठीक है। तो एक ही जोड़ी तीन के साथ लगने वाली है, तो एक ही जोड़ी तीन के साथ में एक ही जगह पे लगी है आपकी, और ऑप्शन एलिमिनेशन की निंजा टेक्निक, आपका आंसर आ गया, खत्म। देखिए आपका आंसर आ गया डायरेक्टली, एक ही जोड़ी तीन के साथ में लगाकर डायरेक्टली आंसर लगा दिया आप लोगों ने, है ना। इसके अलावा जो है फ्रेंड्स यूरोप से क्या आया, पत्ता गोभी आई और आप लोगों की, और मटर भी आए थे यार, पत्ता गोभी के साथ में मटर भी डाल दो, कैबेज के साथ में मजा आ जाएगा खाने में, है ना। तो यूरोप में पत्ता गोभी और मटर, ठीक है, कैबेज और मटर आप लोगों के आए थे यहाँ पर, ये याद रखेंगे आप सभी लोग। उसके बाद में जो है फ्रेंड्स इसके अलावा अफ्रीका से आप लोगों का जो है फ्रेंड्स कॉफी, ठीक है, कॉफी के जो बीन्स है और भिंडी जो है आप लोगों की, जिसको ओरका आप लोग लेडी फिंगर भी बोलते हो उसको, ये आप लोगों की आई थी, ठीक है। मन कर रहा है सर आलू टमाटर की सब्जी खाने का अब जी, रीता सिंह जी चलो बना लेते हैं जल्दी से, आप भी बना लीजिए अपने यहाँ पर में और जल्दी से खा लो, मन कर रहा है तो खा लो फिर उसको बना के। तो ये यहाँ पर मैं आपका आंसर जो है फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा आप लोगों का। बी की जोड़ी एक के साथ में लगेंगी, सी की जोड़ी दो के साथ में लगेंगी, ये याद रखेंगे आप सभी लोग, ठीक है। नेक्स्ट, ये पूरा का पूरा लिस्ट है आप लोगों की, आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, या फिर आपको पीडीएफ जो है फ्रेंड्स आपको जो Teaching Pariksha का ऐप है उसके अंदर में आप किसी भी ctet के अंदर में चले जाइए कोर्स में, वहां पर आप लोगों को मिल जाएगी, वहां पर पढ़ सकते हो आप लोग। भारत के विभिन्न, भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में, ठीक है, पहाड़ियों के ऊपर में ग्राम परिषद एक विशेष बैठक आयोजित करती है और लॉटरी के माध्यम से यह तय करती है कि किस परिवार को उस वर्ष कितनी खेती की जमीन दी जाएगी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों का, मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि मैं आपको ये क्वेश्चन जो है बोलूंगा आपको बता करने के लिए, यहाँ पर मैं जल्दी बताइए। दानिश सर की निंजा टेक्निक, चलो बहुत बढ़िया, ठीक है, हम सबकी निंजा टेक्निक यहाँ पर ऑप्शन एलिमिनेशन करना है आप लोगों ने, यहाँ पर जल्दी से बताइए। यहाँ पर मैं एक गृहिणी हूँ और मैं रोज आपकी क्लास देखती हूँ, चलो thank you very much ma'am, Malik ma'am. चलिए जल्दी जल्दी बताइए कहां पर में होता है, मिजोरम के अंदर में यहां पर में आयोजित की जाती है फ्रेंड्स। और कितना होता है टिन, जिस जमीन जमीन को जो देने का जो यूनिट है वो टिन है, टिन, टिन में जमीन जो है दी जाती है, एक टिन, दो टिन, तीन टिन, चार टिन, इस तरीके से जमीन जो है वो वितरित की जाती है, ठीक है। लाइक एंड शेयर भी करते रहेंगे फ्रेंड जितने भी लोग देख रहे हो, और Teaching Pariksha चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना है आप लोगों ने। और हर रोज आप लोगों की क्लास एक बजे होंगी, तो एक बजे सभी लोग क्लास में आ जाया करें। निम्नलिखित में से कौन सी ओडिशा की पारंपरिक पेंटिंग है? ओडिशा की, जल्दी से बताइए। यहाँ पर मैं वर्ली पट्टचित्र, ठीक है, सांझी, मधुबनी। मैं आप लोगों से बता रहा हूं, यहां पर मैं आपको बताना है कि सारी की सारी पेंटिंग्स आप लोग मुझे बताएंगे कहां कहां से आप लोगों की।
चलिए, तो आप लोगों के देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आंसर्स आ रहे हैं यहाँ पर मैं आप लोगों का, ठीक है। तो अगर हम बात करेंगे फ्रेंड्स यहाँ पर मैं उड़ीसा की, तो उड़ीसा जो है आप लोगों का, उड़ीसा के अंदर में पट्टचित्र जो है आप लोगों की यहाँ पर में परफॉर्म होती है या पट्टचित्र बनाई जाती है, जो हमने अभी थोड़ी देर पहले देखा था। पट्टचित्र आप लोगों की उड़ीसा के अंदर में होती है। उसके बाद में वर्ली की बात करूं मैं आप लोगों से, तो बताइए जल्दी से वर्ली कहां से है, सांझी कहां से है और मधुबनी कहां से है आप लोगों की। सारे के सारे आंसर करने हैं आपने, मैंने आप लोगों को आंसर बता दिया यहाँ पर मैं, ठीक है। पट्टचित्र उड़ीसा से सभी लोग लिखेंगे और एक साथ बाकी के जो आंसर है आप लोगों के वो भी आपको बताना है। वर्ली महाराष्ट्र से, ये भी क्वेश्चन बनता है, वर्ली महाराष्ट्र से, ठीक है। सांझी यू, यूपी से, उत्तर प्रदेश से, सांची नहीं है ये सांझी है, ठीक है। सांची नाम की जगह मध्य प्रदेश में, ये सांझी पेंटिंग है आप लोगों की, सांझी आर्ट, तो सांझी आर्ट उत्तर प्रदेश से आप लोगों की, ठीक है। सांची और सांझी अलग अलग है। सांची आपका मध्य प्रदेश में एक जगह का नाम है, सांची का स्तूपा है जो अशोका ने बनवाया था, ये सांझी कला है, सांझी कला उत्तर प्रदेश की है, सभी लोग लिख देंगे। और उसके बाद में मधुबनी जो है फ्रेंड्स, मधुबनी नाम का एक जिला है बिहार के अंदर में, वहां की आर्ट है ये, बिहार मधुबनी, ठीक है। तो ये भी आप लोगों ने लिख देना है, हर एक बच्चा कमेंट बॉक्स में लिख देगा सारे के सारे लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं हम लोग फ्रेंड्स। मैंने आप लोगों से कहा था कि निम्नलिखित में से कौन सा मेसोफाइट पौधों की विशेषता है। मेसोफाइट, मेजो आपको बताया था मैंने कि आप लोगों का हेलोफाइट क्या होता है। हेलोफाइट होता है फ्रेंड्स जहां पर में नमक, नमकीन पानी के अंदर में जो है पौधे उग सकते हैं, हेलोफाइट। मेसोफाइट जहां पर मैं आप लोगों का जो है फ्रेंड्स, आप लोगों ने याद रखना है, ठीक है, आ, जो हेलोफाइट होते हैं आप लोगों के, जो मेसोफाइट होते हैं आप लोगों के, उनकी क्या विशेषता ये बतानी है आप लोगों ने। तो मेसोफाइट के अंदर में क्या होगा आप लोगों का, जो पौधे हैं वो कम पानी के अंदर में भी आप लोगों के उग सकते हैं, कम पानी के अंदर में भी, ठीक है। अब कम पानी है आप लोगों का, वहां पर में मध्यम पानी है आप लोगों का, तो क्या होता है जनरली, ठीक है, उनके ऊपर में उनके जो है जो उनकी जो लीव्स होती है, जो उनकी पत्तियां होती है, एक एक्स्ट्रा पॉइंट आप लोग यहाँ पर में याद रख लेंगे कि उनकी जो पत्तियां होती है आप लोगों की पत्ती, पत्ती, ठीक है, ऐसे बना लेते हैं हम लोग पत्ती यहाँ पर में मान लीजिए, उसके ऊपर में वैक्स की कोटिंग चढ़ जाती है, ठीक है। वैक्स की कोटिंग मतलब कि आप उसको ऐसा इमेजिन कीजिए कि पत्तियों के ऊपर में चिकनापन आ जाता है इस तरीके से। वो क्यों आता है? वो इसीलिए आता है ताकि पत्तियां जो है वो अपने पानी को, जो स्टोमेटा होता है ना, वहां से पानी के लॉस को बचा सके, क्योंकि पहले ही भाई हमारे पास में मध्यम पानी है, ठीक है। आप मान लो कि आप मध्यम परिवार से बिलोंग करते हो, ठीक है, मान लो कितने लोग यहाँ पर में जो मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं, मिडिल क्लास फैमिली से अगर बिलोंग करते हो तो क्या आप बहुत ज्यादा पैसा उड़ा रहे हो क्या यहाँ पर में, ठीक है। जो है सुबह उठ रहे हो यहाँ पर में और जो है कम से कम पाँच हजार रुपए की चाय मंगा रहे हो, पाँच हजार की चाय आ जाए जोमेटो से, ऐसा तो नहीं है आपका सब मध्यम परिवार से तो भाई पैसा खर्च जो है वो आराम से करते हो थोड़ा सा कि भाई बहुत ज़्यादा लॉस ना हो जाए, तो भाई ये भी मेजो मध्यम पानी वाले क्षेत्र में रहता है कई बार, मतलब जो आपका मध्यम पानी जहाँ पर में होता है, तो ये ये क्या करते हैं, इनकी जो लीव्स होती है, पत्तियां जो होती है, उसके ऊपर में वैक्स की कोटिंग चढ़ जाती है, ठीक है। ये आप लोगों को जो भूमध्य क्षेत्रीय जो आप लोगों के पौधे होते हैं ना, जो मेडिटेरियन सी वाला टाइप का इलाका जो है यूरोप और अफ्रीका के बीच में, उस वाले क्षेत्र के अंदर में ऐसे पौधे बहुत ज्यादा पाए जाते हैं आपके। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ये आपको एक्स्ट्रा पॉइंट बताया मैंने कि मेजोफाइट जो है आप लोगों का, ठीक है, मेजोफाइट एक ऐसा पौधा होता है आप लोगों का फ्रेंड्स जो कि मध्यम पानी वाले क्षेत्र के अंदर में, मॉडरेट अमाउंट ऑफ वाटर वाले क्षेत्र में सर्वाइव कर पाता है, लेकिन उनके पत्तियों के ऊपर में आपको एक चिकनापन, हल्का सा चिकनापन देखने के लिए मिलेगा, जिसके वजह से पानी का लॉस रोका जा सके, पानी का लॉस जो है वो रोका जा सके, ठीक है जी। मेजो से मॉम भी कर सकते हैं, हाँ आपकी मम्मी जो है वो भी पैसे का लॉस रोकती है, तो मेजो एम मॉम लगा लो आप लोग। देखिए फ्रेंड्स, वर्मी कंपोस्टिंग में किसका इस्तेमाल किया जाता है। अब आपको बता दूं, आपके NCERT से कॉपी किया गया क्वेश्चन, ठीक है, आप लोगों की NCERT से कॉपी किया गया क्वेश्चन था एसएससी आरआरबी ग्रुप डी के अंदर में, तो मतलब आप लोग कितना बढ़िया तरीके से प्रिपेयर हो रहे हैं आप खुद देख लीजिए। यहाँ पर मैं आपको बोला गया है कि वर्मी कंपोस्टिंग में किसका उपयोग किया जाता है, तो वर्मी कंपोस्टिंग में केचुए का, अर्थवॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है। जल्दी बताओ उसको और किस नाम से जानते हैं, हर कोई बच्चा बता देगा। यहाँ पर मैं किसानों का मित्र भी उसको कहते हैं, बिल्कुल सुरेंद्र जी, और बताइए जल्दी से इसको क्या कहते हैं। वेरी गुड, बहुत सारे बच्चों ने आंसर कर दिया है, रेड वॉर्म भी इसको कहा जाता है, NCERT में दिया हुआ है, याद रखना है आप सभी लोगों ने। आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। जेरोफाइट किस क्षेत्र में विकसित होते हैं? जेरोफाइट, देखो जेरो मैंने आपको बताया था, जेरो को क्या करना है, जीरो से याद रख लो आप लोग, ठीक है, जेरो। तो आप लोगों का ऐसे इलाके जहां पर में बहुत कम पानी होता है, बहुत ज्यादा कम पानी होता है, मतलब गर्मी और ड्राइनेस वहां पर में होती है, उस क्षेत्र के अंदर में आप लोगों का जेरोफाइट होते हैं, जेरोफाइट टाइप के जो पौधे हैं वो विकसित होते हैं, जेरोफाइट जीरो, इससे याद रख सकते थे आप सभी लोग। जल्दी से कमेंट में सभी लोग, हर एक बच्चा कमेंट में आंसर कर देगा, ठीक है। जीरो जीरो से याद रख लेना कि भाई पानी बहुत कम है, जीरो पानी है वहां पर में, तो वार्म और ड्राई जो है क्षेत्र के अंदर में ही आपका होता है, ठीक है। चलिए, और हर बच्चा आंसर करेगा कमेंट में, चाहे लाइव देख रहे हो ऑफलाइन देख रहे हो, कमेंट में आंसर्स करते रहने आप लोगों ने। तो जेरोफाइट बहुत कम पानी वाले क्षेत्र के अंदर में होता है, जीरो से जीरो मैंने आपको बताया था यहाँ पर मैं, ठीक है। हमारे देश के जंगलों में से एक में ग्राम परिषद या पंचायत जंगलों के लोगों को, मतलब आदिवासियों को टिन नामक एक विशेष इकाई में खेती के लिए भूमि आवंटित करती है। तो टिन क्या है आपका, जल्दी से बताइए यहाँ पर मैं, टिन क्या है? एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन आपका, टिन क्या है यहाँ पर मैं, जितने भी बच्चों ने पढ़ा है अच्छे से उनको याद होगा। टिन का मतलब होता है फ्रेंड्स आपका वह भूमि जिस पर किसान एक टीन बीज उगाता है, ठीक है, वह भूमि जिसमें जिससे किसान एक टीन बीज पैदा करता है, किसान विशेष रूप से डिजाइन की गई भूमि और सौ बाय सौ की भूमि। तो आपका आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, देखिए यहां पर मैं एक टीन बीज पैदा करता है या एक टीन बीज उगाता है, ये दो में से आप लोगों को डिसाइड करना है। तो एक टी एक ठीक है टीन बीज जो है आप लोगों का, ओके, फ्रॉम विच होना चाहिए या ऑन विच होना चाहिए, ये आप लोगों का बेसिकली जो है फ्रेंड्स पॉइंट बनता है। एक किसान जो है एक टीन बीज बोता है, ठीक है, जिसके ऊपर में ऑन विच मतलब उस जितनी भी जितनी जमीन के ऊपर में किसान जो है वो एक टीन बीज जो है वो बोता है या उसके ऊपर में एक टीन बीज से फसल उगाता है, वो होता है आपका ऑन विच होना चाहिए। फ्रॉम का मतलब हो जाएगा कि उसमें से उगाता है, उसमें से एक टीन बीज जो है पैदा कर रहा है, नहीं, जितने के ऊपर में वो बोता है, बोता है, एक टीन बीज उसको मिल गया तो एक टीन बीज को बोएगा, उस जमीन को एक टीन भूमि बोला जाता है, ना कि उस भूमि से एक टीन बीज उग रहा है। भाई एक, एक टीन भूमि में से तो सैकड़ों टीन जो है बीज उगाया जा सकता है, निकाला जा सकता है। तो जिस भूमि के ऊपर में बोया जाता है एक टीन बीज, उसको एक टीन भूमि कहते हैं। ये ऑन वाला जो है आपका, देखो दोनों ऑप्शन दिए गए हैं, ये एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन, ऑन भी दिया गया है और फ्रॉम भी दिया गया है, तो आंसर आप क्या लगाओगे बताइए? आप तो इतने समझदार बच्चे हो ना, आप लोग बताइए आप क्या लगाओगे, ठीक है। तो आप लोग लगाओगे फ्रेंड्स ऑन, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, ठीक है, ऑन लगाना है आप सभी लोगों ने, ऑन यहां पर में हो जाएगा, यहां पर एक टीन बीज उगाता है, ऑन होना चाहिए। एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है आप लोगों का, तो ड्रॉ के माध्यम से निकाला जाता है यहाँ पर में, लॉटरी के माध्यम से, और भूमि वितरित की जाती है, ठीक है। इसके अलावा जो है फ्रेंड्स आप लोगों को बता दूं, अगर आप लोग चाहते हो कि Teaching Pariksha के साथ में आप लोग जुड़ना, तो दानिश शेख जो टेलीग्राम ग्रुप है उसके ऊपर में, और Teaching Pariksha जो टेलीग्राम ग्रुप है उसके ऊपर में आप लोग यहाँ पर में जुड़ सकते हो फ्रेंड्स, ताकि आप लोग जो है जितने भी आप लोगों की यहाँ पर में क्लासेस है आप लोगों की, उन क्लासेस की जो भी नोटिफिकेशन है, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, इंपॉर्टेंट इन्फोग्राफिक्स है, वो आप लोगों को मिलती रहे, ठीक है। Teaching Pariksha चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है अगर आप लोग Teaching Pariksha के साथ में जुड़ना चाहते हो तो। एक्समस 2023 जो है आप लोगों का कोड है फ्रेंड्स, इसमें 40% चल रहा है क्रिसमस ऑफर, तो आप लोग उसका भी इस्तेमाल कर सकते हो। Thank you Rubia जी, आपको बहुत बहुत शुक्रिया आपके इतने प्यारे से कमेंट के लिए, ठीक है। और अगर आप चाहते हो कि और ऐसे ही मैं आप लोगों के लिए क्लासेस लेता रहूँ तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना। और कल एक बजे सभी लोग जो है आ जाएंगे। कल से हम लोग जो है फ्रेंड्स क्या करेंगे, हमारी रिवीजन, फास्ट फॉरवर्ड रिवीजन, जो बच्चा पूरी क्लास देखेगा उसके लिए टेस्ट का भी इंतजाम करेंगे कि उसको टेस्ट दी जाए, ठीक है। तो सेशन को लाइक जरूर कर दीजिए आप सभी लोग, और अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर कर देना फ्रेंड, जहां जहां भी आप लोग शेयर कर सकते हो, ताकि ऐसे ही मोटिवेशन के साथ में मैं आप लोगों को सारी चीजें करवा सकूं, ओके। चलो, और फ्रेंड्स एक चीज और आपको बताना चाहूंगा मैं कि आप लोगों का तीस नहीं बिल्कुल पूरा साठ जो मैथ्स है जो आप लोगों का और उसकी जो पेडागॉजी है उसके साथ में आप लोगों को कैसे करवा सकते हैं पूरे साठ नंबर की तैयारी आपको, उसके ऊपर में मेरा फोकस है। जैसे एसएसटी में मैं साठ नंबर का करवा रहा हूँ बच्चों को कि साठ में से साठ लाने की तैयारी करनी है, वैसे मैं चाहूँगा कि पेपर वन के अंदर में भी जो EVS वाले बच्चे हैं उन लोगों को कैसे साठ में से साठ जो है वो दिलवाए जा सकते हैं। और एक सौ बीस प्लस का कम से कम एक सौ बीस होने प्लस होने ही चाहिए, और प्लस की बात करो मैं एक सौ बीस के ऊपर होने चाहिए आप लोगों के नंबर, ओके। चलिए बाकी हम लोग मिलते हैं हमारे नेक्स्ट लेक्चर में कल डॉट एक बजे। तब तक आप लोग Teaching Pariksha चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना फ्रेंड्स। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय। जी हाँ, रूही परवीन जी कल से आपको टेस्ट भी मिल जाएंगी, ठीक है। और इंद्रिया तिवारी जी, झारखंड के अंदर में भी आप जो है ना, आप लोगों को जो है आपके पीआरटी के अंदर में जो है ये बिल्कुल काम आएगा उसके अंदर में ये वाला आप लोगों का। पूरी की पूरी बुक करानी है, बाबुल त्रिपाठी बोल रहे हैं कल्चरल एंड डाइवर्सिटी की, तो जितने लोग चाहते हैं वो मुझे कमेंट में बता देंगे। Cultural diversity, culture and diversity वाली बुक, पूरी बुक एक ही लेक्चर में करवा दूं तो वो मुझे कमेंट करके बताएंगे, मैं आप लोगों को करवा दूंगा। आर्यन कुशवाहा जी बिल्कुल आपका सवाल पूछ लीजिए अगर, या फिर आप जो है नीचे में भी पूछ सकते हो। Thank you Babli Thakur official जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एलटी ग्रेड के लिए करवाना है, एलटी ग्रेड के लिए सुरेंद्र जी एक जो है बहुत ही एक इंटरेस्टिंग सी चीज़ आपके लिए अभी लेकर आ रहे हैं, ठीक है। आप मुझे बस एक वीक का समय दीजिए, एक वीक के अंदर में मैं आपको वो जो है वो बिल्कुल बताऊंगा। Thank you Aryan ji, thank you very much. चलिए दिव्या गंगवार, अभी आपको पता चलेगा बहुत ही जल्दी। Okay, thank you Ruhi and thank you very much everyone. मिलते हैं हमारे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए take care and bye, God bless you all. Thank you friends, bye.